राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 भाग एक, स्कूल शिक्षा, अध्याय सात। स्कूल काम्प्लेक्स क्लस्टर के माध्यम से कुशल संसाधन और प्रभावी गवर्नेंस। तो आइए सुनते हैं इसका ध्वनि पाठ। पृष्ठ संख्या चवालीस।
सेवन स्कूल काम्प्लेक्स क्लस्टर के माध्यम से कुशल संसाधन और प्रभावी गवर्नेंस। 7.1 अब समग्र शिक्षा योजना के तहत समाहित सर्व शिक्षा अभियान, यानी एसएसए और देश भर के राज्यों में होने वाले अन्य प्रयासों द्वारा देश के हर बसाहट में प्राथमिक स्कूलों की स्थापना ने प्राथमिक स्कूलों में लगभग सार्वभौमिक पहुँच को सुनिश्चित करने में तो मदद की है, लेकिन इससे कई कम छात्र संख्या वाले स्कूल भी वजूद में आए हैं। यूडाइज 2016-17 के आंकड़े के अनुसार भारत के 28 प्रतिशत सरकारी प्राथमिक स्कूलों और 14.8 प्रतिशत उच्चतर प्राथमिक स्कूलों में 30 से भी कम छात्र पढ़ते हैं।
पृष्ठ संख्या पैंतालीस।
कक्षा एक से आठ तक के स्कूलों में प्रति कक्षा औसतन 14 छात्र हैं, जबकि बहुत से स्कूलों में यह औसत मात्र छह से कम है। वर्ष 2016-17 में एक लाख आठ हज़ार सत्रह स्कूल एकल शिक्षक स्कूल थे। इनमें से अधिकांश आठ लाख पाँच हज़ार सात सौ तैंतालीस कक्षा एक से पाँच वाले प्राथमिक स्कूल थे। 7.2 इन कम संख्या वाले स्कूलों के चलते शिक्षकों के नियोजन के साथ साथ महत्वपूर्ण भौतिक संसाधनों की उपलब्धता की दृष्टि से अच्छे स्कूलों का संचालन जटिल होने के साथ साथ व्यावहारिक नहीं है। शिक्षकों को अक्सर एक साथ कई कक्षाएँ पढ़ानी पड़ती हैं और कई विषयों को भी जिसमें वह विषय भी शामिल हो सकते हैं जिनकी उनकी पहले से कोई पृष्ठभूमि नहीं होती है, जैसे संगीत, कला, खेल जैसे प्रमुख क्षेत्र बहुत बार नहीं सिखाए जाते हैं और भौतिक संसाधन जैसे प्रयोगशाला और खेल उपकरण और पुस्तकालय की किताबें स्कूलों में कम ही उपलब्ध हैं। 7.3 छोटे स्कूलों के अलगाव का भी शिक्षा और शिक्षण शिक्षण प्रक्रिया पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। शिक्षक समुदायों और टीमों में सबसे अच्छा काम करते हैं और इसी प्रकार छात्र भी करते हैं। छोटे स्कूल भी शासन और प्रबंधन के लिए एक प्रणालीगत चुनौती पेश करते हैं। भौगोलिक फैलाव, चुनौतीपूर्ण पहुँच की स्थिति और स्कूलों की बहुत बड़ी संख्या सभी स्कूलों तक समान रूप से पहुँचना मुश्किल बना देती है। प्रशासनिक संरचनाओं को स्कूल की संख्या में वृद्धि या समग्र शिक्षा योजना के एकीकृत ढांचे में नहीं जोड़ा गया है।
7.4 हालाँकि स्कूलों का समेकन एक ऐसा विकल्प है जिस पर हमेशा चर्चा की जाती है। इसे बहुत ही सोच समझकर किया जाना चाहिए और केवल तभी किया जाना चाहिए जब यह सुनिश्चित कर दिया जाए कि इसकी पहुँच पर कोई प्रभाव न पड़े। इस तरह के उपायों के परिणाम स्वरूप केवल छोटे पैमाने पर समेकन की संभावना दिखती है और बड़ी संख्या में छोटे स्कूलों द्वारा उपजी संरचनात्मक समस्या और चुनौतियों का समाधान नहीं होगा। 7.5 इन चुनौतियों को राज्य, केंद्र शासित प्रदेश की सरकारों द्वारा 2025 तक स्कूलों के समूह बनाने या उनकी संख्या को समुचित रूप देने के लिए नवीन प्रक्रिया अपनाकर समाधान किया जाएगा। इस तरह की प्रक्रिया के पीछे का उद्देश्य यह सुनिश्चित करना होगा कि क, हर स्कूल में कला, संगीत, विज्ञान, खेल, भाषा, व्यावसायिक विषय आदि सहित सभी विषयों को पढ़ाने के लिए पर्याप्त संख्या में परामर्शदाता यानी काउंसलर या प्रशिक्षित सामाजिक कार्यकर्ता और शिक्षक यानी साझा या अन्यथा मौजूद हों। ख, हर स्कूल में पर्याप्त संसाधन साझा या अन्यथा हों, जैसे कि एक पुस्तकालय, विज्ञान प्रयोगशाला, कंप्यूटर लैब, कौशल प्रयोगशाला, खेल के मैदान, खेल उपकरण जैसी सुविधाएँ आदि। ग, शिक्षकों, छात्रों और स्कूलों के अलगाव को दूर करने के लिए समुदाय के साथ एक समझ बनाकर संयुक्त व्यावसायिक विकास कार्यक्रमों, शिक्षण अधिगम सामग्री के साझाकरण, संयुक्त सामग्री निर्माण, कला और विज्ञान प्रदर्शनियाँ, खेल गतिविधियाँ, क्विज और डिबेट और मेले जैसे संयुक्त गतिविधियों का आयोजन करना।
पृष्ठ संख्या पैंतालीस।
घ, बच्चों की शिक्षा के लिए स्कूलों में सहयोग और संबलन। अंगा, स्कूली व्यवस्था की गवर्नेंस में सुधार के लिए क्रियान्वयन संबंधी बारीकियों के निर्णय स्कूली समूह के स्तर पर छोड़ दिए जाएँ, जहाँ उन्हें स्थानीय स्तर पर प्रधानाचार्य, शिक्षक और अन्य हितधारकों द्वारा ही लिया जाए और फाउंडेशनल स्तर से सेकेंडरी स्तर के ऐसे स्कूलों के समूह को एक एकीकृत अर्ध स्वायत्त इकाई के रूप में देखा जाए। 7.6 उपरोक्त को पूरा करने के लिए एक संभावित तंत्र स्कूल परिसर नामक एक समूहन की संरचना की स्थापना होगी, जिसमें एक माध्यमिक विद्यालय होगा, जिसमें पाँच से दस किलोमीटर के दायरे में आंगनवाड़ी केंद्रों सहित अपने पड़ोस में निचले ग्रेड की पेशकश करने वाले अन्य सभी विद्यालय होंगे। यह सुझाव सर्वप्रथम शिक्षा आयोग उन्नीस द्वारा दिया गया था, लेकिन इसे लागू नहीं किया गया था। यह नीति जहाँ भी संभव हो स्कूल परिसर क्लस्टर के विचार का दृढ़ता से समर्थन करती है। स्कूल परिसर क्लस्टर का उद्देश्य अधिक संसाधन दक्षता और क्लस्टर में स्कूलों के अधिक प्रभावी कामकाज, समन्वय नेतृत्व, शासन और प्रबंधन होगा।
7.7 स्कूल काम्प्लेक्स या क्लस्टर बनने से और कॉम्प्लेक्स में संसाधन के साझे उपयोग से दूसरे भी बहुत से लाभ होंगे, जैसे दिव्यांग बच्चों के लिए बेहतर सहयोग, ज़्यादा विविध विषय पर आधारित विद्यार्थी क्लब और स्कूल परिसर में अकादमिक, खेल, कला, शिल्प आधारित कार्यक्रमों का आयोजन करना। कला, संगीत, भाषा और शारीरिक शिक्षा के साझे उपयोग से कक्षा में वर्चुअल कक्षाएँ आयोजित करने के लिए आईसीटी टूल्स के उपयोग सहित इन गतिविधियों का ज़्यादा समावेश, सामाजिक कार्यकर्ता और सलाहकारों यानी कॉउंसलर की मदद से विद्यार्थियों के लिए बेहतर सहयोग की उपलब्धता और बेहतर नामांकन, उपस्थिति और उपलब्धियों में सुधार और स्कूल काम्प्लेक्स प्रबंधन समितियों यानी केवल स्कूल प्रबंधन समितियों के बजाय के माध्यम से बेहतर और मज़बूत गवर्नेंस, निरीक्षण, निगरानी, नवाचार और स्थानीय हितधारकों द्वारा उठाए गए कदम। स्कूलों, स्कूल प्रमुखों, शिक्षकों, विद्यार्थियों, सहयोगी स्टाफ, माता-पिता और स्थानीय नागरिकों के बड़े और जीवंत समूहों के आधार पर संसाधनों का कुशल उपयोग करते हुए पूरी शिक्षा व्यवस्था ऊर्जावान और समर्थ बनेगी। 7.8 स्कूल काम्प्लेक्स और क्लस्टर व्यवस्था से विद्यालयों का गवर्नेंस भी सुधरेगा और अधिक कुशल बनेगा। पहले डीएसई स्कूल काम्प्लेक्स क्लस्टर के स्तर पर अधिकार देगा, जो एक अर्ध स्वायत्त इकाई के रूप में कार्य करेगा। जिला शिक्षा अधिकारी डीईओ और ब्लॉक शिक्षा अधिकार बीईओ हर स्कूल काम्प्लेक्स और क्लस्टर को एक इकाई मानकर उसके साथ कार्य करेंगे। काम्प्लेक्स डीएसई द्वारा सौंपी जाने वाली जिम्मेदारियों को निभाएँगे और उसके तहत आने वाले प्रत्येक स्कूल समन्वय करेंगे। डीएसई द्वारा स्कूल काम्प्लेक्स क्लस्टर को काफ़ी स्वायत्तता प्रदान की जाएगी, जिसके बल पर वे राष्ट्रीय पाठ्यचर्या फ्रेमवर्क एनसीएफ और स्टेट पाठ्यचर्या फ्रेमवर्क एससीएफ का अनुपालन करते हुए समन्वित शिक्षा प्रदान करने की दिशा में ज़रूरी रचनात्मक कदम उठा सकें और पाठ्यचर्या शिक्षण शास्त्र के स्तर पर प्रयोगधर्मी हो जाएँ। इस संगठन के तहत स्कूल मज़बूत होंगे, ज़्यादा स्वायत्ततापूर्वक कार्य कर पाएँगे और इससे कॉम्प्लेक्स अधिक नवाचारी और जिम्मेदार बनेंगे।
पृष्ठ संख्या सैंतालीस।
इस दौरान डीएसई बड़े स्तर के लक्ष्यों पर ध्यान दे पाएगा, जिससे पूरी शिक्षा व्यवस्था की प्रभाविता में सुधार हो। 7.9 इन कॉम्प्लेक्स क्लस्टर द्वारा दोनों दीर्घकालिक और अल्पकालिक संदर्भ में एक योजनाबद्ध तरीके से काम करने की संस्कृति का विकास होगा। स्कूल एमएमसी की मदद से अपनी योजनाएँ एसडीपी बनाएँगे। स्कूलों के प्लान के आधार पर स्कूल कॉम्प्लेक्स या क्लस्टर विकास योजना एससीडीपी बनाए जाएँगे।
एससीडीपी में कॉम्प्लेक्स से संबंधित अन्य सभी संस्थानों जैसे व्यावसायिक शिक्षा संस्थान के प्लान शामिल होंगे और इसे कॉम्प्लेक्स के प्रधानाचार्य और शिक्षक एमसीएमसी की मदद से तैयार करेंगे और इस योजना को सार्वजनिक रूप से उपलब्ध भी किया जाएगा। इस योजना में शामिल होंगे मानव संसाधन, शिक्षण अधिगम संस्थान, भौतिक संसाधन और इंफ्रास्ट्रक्चर सुधार के लिए ली जाने वाली पहलें, वित्तीय संसाधन, स्कूल संस्कृति संबंधी पहलें, शिक्षक क्षमता का संवर्धन योजना और शैक्षणिक परिणामों संबंधी लक्ष्य। उसमें कॉम्प्लेक्स भर के शिक्षकों और विद्यार्थियों के समूह को एक जीवंत अधिगम केंद्रित समुदाय के रूप में विकसित करने के प्रयासों का ब्यौरा भी होगा। एसडीपी और एससीडीपी वे माध्यम होंगे जिनसे डीएसई समेत सभी हितधारक परस्पर जुड़ाव बनाए रखेंगे। एमएमसी और एमसीएमसी, एसडीपी और एसडीडीपी का उपयोग स्कूलों की कार्यप्रणाली और दिशा पर नज़र रखने के लिए करेंगे और योजनाओं के क्रियान्वयन में सहयोग करेंगे। डीएसई, बीईओ जैसे उपयुक्त अधिकारी द्वारा हर स्कूल काम्प्लेक्स के एससीडीपी को स्वीकृति देंगे। इसके उपरांत डीएसई इन योजनाओं की सफलता के लिए अल्पावधि यानी एक वर्ष और दीर्घावधि यानी तीन से पाँच वर्ष के लिए संसाधन अर्थात वित्तीय, मानव और भौतिक आदि उपलब्ध कराएँगे। शैक्षणिक उपलब्धियों को हासिल करने के लिए अन्य प्रासंगिक सहयोग भी इसके द्वारा प्रदान किया जाएगा। डीएसई और NCERT सभी स्कूलों के साथ एसडीपी और एससीडीपी के विकास के लिए विशेष मानक, उदाहरण के लिए वित्तीय, स्टाफ और प्रक्रिया संबंधी और फ्रेमवर्क उपलब्ध कराएगी, जिन्हें समय-समय पर संशोधित किया जाएगा। 7.10 निजी और सार्वजनिक स्कूलों सहित सभी स्कूलों के बीच परस्पर सहयोग और सकारात्मक तालमेल बढ़ाने के लिए देश भर में एक निजी और एक सार्वजनिक विद्यालय को परस्पर संबद्ध किया जाएगा, जिससे ऐसे संबद्ध स्कूल एक दूसरे से मिल और सीख सकें और संभव हो तो एक दूसरे के संसाधनों से भी लाभान्वित हो सकें। जहाँ तक संभव हो इन दोनों प्रकार के स्कूलों की अच्छी प्रैक्टिस का दस्तावेजीकरण किया जाएगा, वितरण किया जाएगा और उन्हें पब्लिक स्कूलों की स्थापित प्रक्रियाओं में शामिल किया जाएगा। 7.11 हर राज्य और जिले को प्रोत्साहित किया जाएगा कि वह बाल भवन स्थापित करें, जहाँ हर उम्र के बच्चे सप्ताह में एक या अधिक बार, उदाहरण के लिए सप्ताहांत में जा सकें और कला, खेल और करियर संबंधी गतिविधियों में भागीदारी कर सकें। ऐसे बाल भवन जहाँ संभव हो, स्कूल काम्प्लेक्स क्लस्टर के हिस्से भी हो सकते हैं।
पृष्ठ संख्या अड़तालीस।
7.12 स्कूल पूरे समुदाय के लिए सम्मान का और उत्सव का स्थान होना चाहिए। एक संस्थान के रूप में स्कूल की प्रतिष्ठा को पुनः स्थापित करना चाहिए और स्कूल स्थापना दिवस जैसे महत्वपूर्ण दिवस समुदाय के साथ मिलकर मनाए जाने चाहिए। इस दिन स्कूल के विशिष्ट भूतपूर्व विद्यार्थियों की सूची प्रदर्शित की जानी चाहिए और उनका सम्मान होना चाहिए। इस्तेमाल में न आने वाले समय अथवा दिनों में स्कूल की भौतिक सुविधाओं का उपयोग समुदाय के लिए बौद्धिक, सामाजिक और स्वयंसेवी गतिविधियों के आयोजन के लिए और सामाजिक मेलजोल के लिए किया जाना चाहिए, जिससे स्कूल एक सामाजिक चेतना केंद्र के रूप में भी भूमिका निभाए।
अभी आप सुन रहे थे राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 भाग एक, स्कूल शिक्षा, अध्याय सात, स्कूल काम्प्लेक्स क्लस्टर के माध्यम से कुशल संसाधन और प्रभावी गवर्नेंस। वाचन स्वर अजीत होरो, निर्माण सहयोग जगबंधु जाना, मीनाक्षी कुकरेती और तनु गुप्ता, निर्माण वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.